Maharashtra में घपले घोटाले एक के बाद एक खुलते जा रहे हैं और अब ED की कार्रवाई में uddhav thackeray के साले श्रीधर माधव पाटनकर भी फंस गए हैं। आपको बताएं, श्रीधर माधव जो हैं, इनके 11 फ्लैट सीज किए हैं ED ने। लगभग प्रॉपर्टी है 6.45 करोड़ की। और मामला है, आपको बताएं, ये एक है जो साई बाबा गृह निर्मित सोसाइटी है, उसकी एक प्रोजेक्ट चल रहा था, नीलांबरी प्रोजेक्ट। उस प्रोजेक्ट में पैसों का लेन देन में अनियमितता पाई गई। ED के पास इस तरह के सबूत थे कि ये जो, अ, uddhav thackeray के साले हैं श्रीधर, इनको 30 करोड़ रुपए, ये नीलांबरी प्रोजेक्ट के जो लोग हैं इन्होंने 30 करोड़ रुपया दिया है और वो भी उधारी के नाम पर। तो सवाल ये उठ रहा था कि उधारी के नाम पर दिया, लेकिन जो कंपनी बताई गई, जिस कंपनी के नाम पर ट्रांजैक्शन की गई, वो जो पैसे दिए गए, दिए दिखाए गए, वो कंपनी कहीं है ही नहीं। और यही शक का दायरा पैदा होता है कि आखिरकार uddhav thackeray जो कि मुख्यमंत्री हैं Maharashtra के, उनके साले ने ये जो 30 करोड़ रुपए लिए, ये कहां इन्वेस्ट किए, क्यों इन्वेस्ट किए और इसकी एवज में मदद क्या की। इसको लेकर जब ED कार्रवाई कर रही है, उनके फ्लैट सीज करने की कार्रवाई कर रही है, ऐसे में नपा तुला पहले वाला जो बयान था वो जिसकी उम्मीद थी, ऐसा ही Sanjay Raut और sharad pawar जो एनसीपी के हेड हैं वो बोले। Sanjay Raut पहले की तरह इसी तरह बोले कि केंद्र सरकार हमारी सरकार को गिराना चाहती है, केंद्र सरकार जहां BJP की सरकार नहीं है उन राज्यों में इस तरह की कार्रवाई कर रही है, एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। उन्होंने कहा BJP उन्हीं राज्यों में ऐसा काम कर रही है जहां वो सत्ता में नहीं है, भाजपा का उद्देश्य सत्ता पाना है। मैं पहले भी कह चुका हूं Sanjay Raut जी, अगर भाजपा का उद्देश्य सत्ता पाना होता, मैं कोई उसका प्रवक्ता नहीं हूं, लेकिन बता रहा हूं कि केंद्र सरकार यदि ऐसा सोचती कि उसको सरकार गिरानी है, अनेक मौके केंद्र सरकार के पास ऐसे आए कि वो कभी भी इस तरह से दुरुपयोग अगर करती होती तो केंद्र में अगर Congress होती तो अभी तक कई लीडर जेल के अंदर बंद होते। ये Modi जी हैं, केंद्र सरकार है, Amit Shah जी हैं, जो केंद्रीय एजेंसियों को कोई हस्तक्षेप नहीं करते। और इसका कारण है कि जेल के अंदर अगर Maharashtra के कुछ लीडर अभी बंद हैं तो वो बंद हैं जिनके खिलाफ पुख्ता सबूत एजेंसियों को मिले और उन्होंने वो कोर्ट में सबमिट किए। तो Sanjay Raut जी, कोर्ट ने भेजा है जेल, और जो नेता जाएंगे वो न्यायपालिका भेजेगी। लेकिन Sanjay Raut जी का जो बयान है वो आपत्तिजनक है। वो कहते हैं कि ये जो आ, केंद्र सरकार है ये यहां तानाशाही शासक होने का पता लगता है। Modi को तानाशाह कह रहे हैं। वो कहते हैं न्यायतंत्र, प्रशासन, केंद्रीय जांच एजेंसियों को इस तरह काम कर रही है जैसे कि वो तानाशाही के गुलाम हैं। यानी वो ये कहना चाहते हैं, न्यायतंत्र को भी कह रहे हैं, जुडिशरी को, प्रशासन को, एजेंसियों को वो ये कह रहे हैं कि ये गुलाम की तरह काम कर रहे हैं, केंद्र सरकार एक तानाशाह की तरह इनसे काम ले रही है। किसने कहा इनको, किस एजेंसी ने कहा? क्या Mumbai की बॉम्बे जो हाई कोर्ट है, क्या वो Modi जी के दबाव में है? क्या वो Amit Shah जी के दबाव में है? क्या उसके फैसले जो भी हो रहे हैं केंद्र सरकार के कहने पर हो रहे हैं? क्या कहना चाहते हैं Sanjay Raut जी? Sanjay Raut जी ये कहना चाहते हैं कि देश की जो न्याय व्यवस्था है, ये जो कोर्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सब केंद्र सरकार के कहने से चलती हैं। ऐसा होता तो Modi सरकार में गृह राज्य मंत्री, उनका बेटा जेल के अंदर बंद ना होता उत्तर प्रदेश के लखीमपुर वाले केस में। क्या वहां वो BJP वाले अपनी सरकार गिराने की कोशिश कर रहे थे कि एक केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे को जेल में डाल दिया गया? कोई जमानत याचिका प्रोसेस जो हुई, आम आदमी भी छूटता है इतने दिन में जितने दिन में वो छूटा। तो मंत्री होने के कारण केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग यदि केंद्र सरकार कर रही होती, ये एक उदाहरण जानने के लिए काफी है। दूसरी बात, केंद्रीय सरकार, अगर Modi सरकार इन एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही होती और आप जैसा कह रहे हो कि न्यायतंत्र भी इनके गुलाम की तरह काम कर रहा है, तो पश्चिम बंगाल में तो कब का राष्ट्रपति शासन लग गया होता, कब का? तो क्योंकि कुछ भी रिपोर्ट मंगा लो सीबीआई से, लेकिन ऐसा नहीं है। और आप जो बयान दे रहे हो ये जनता को भड़काने वाला है। आप Maharashtra की जनता में अपनी छवि ठीक करने के लिए झूठे आरोप गढ़ रहे हो केंद्र सरकार पर। आपको चाहिए तो यह था कि आप अपना आत्ममंथन करते, आत्मचिंतन करते और ये कोशिश करते कि जो दोषी लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन क्योंकि कार्रवाई मुख्यमंत्री जी के साले के विरुद्ध हो रही है तो कैसे चुप रह सकते हैं? और केस तो आया था Sanjay Raut जी की पत्नी का भी नाम आया था, पचपन लाख रुपए किसी ने इसी तरह उधार दिए थे। सवाल ये, नेताओं को बिना ब्याज उधार मिल कैसे जाता है? इसकी एवज में कुछ ना कुछ तो मदद चाहते होंगे वो लोग। सवाल यही है। फिर आपकी सरकार में जो उप मुख्यमंत्री अजीत हैं, अजीत पवार, उनके ऊपर केस है, अनिल परब के ऊपर केस है, अनिल देशमुख जेल में है, अब तो Nawab Malik भी जेल में है। और मामला एक ही समझ में आ रहा है कि करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी, कोई प्रॉपर्टी थोड़े पैसे देकर बड़ी प्रॉपर्टी खरीद रहा है, जैसे कि Nawab Malik तीन करोड़ की प्रॉपर्टी बीस लाख में खरीद ली, बाद में पता चलता है कि ये तो बम ब्लास्ट के दोषी हैं। तो क्या ऐसा व्यक्ति जेल के अंदर नहीं रहना चाहिए? Sanjay Raut जी, आप ये बताइए, केंद्रीय एजेंसी क्या ऐसे आदमी को जेल में ना डालें कि जिसके बम ब्लास्ट के दोषियों से जिसने जमीन खरीदी हो, जो जमीन सरकार को एक्वायर करनी थी वो जमीन खरीद ली और तीन करोड़ का माल जो अब तीन सौ करोड़ की जमीन हो चुकी है बीस लाख में प्राइम लोकेशन पर, तो आतंकवादियों की मदद हुई कि नहीं हुई? उनको अगर बीस लाख के बजाय दो लाख भी किसी ने दिए तो वो दो लाख रुपए भी आतंकवादी लेकर क्या करेंगे? उसकी गोली खरीदेंगे, उसका बम खरीदेंगे और हमारे सैनिकों के ऊपर चलाएंगे, हमारे आम नागरिकों के ऊपर चलाएंगे। तो दुरुपयोग हुआ कि नहीं हुआ? तो आप आतंकवादियों के मददगार, आतंकवादियों को गोला गोली देने वाले लोग, उस पैसे का इस्तेमाल जो हो रहा है, जो नशाखोरी बेच रहे हैं Maharashtra के अंदर, जो नशाखोरी का कारोबार कर रहे हैं, वो जो नशे का सामान बेचते हैं, वो पैसा कहां जाता है? इनडायरेक्टली आतंकवादियों के पास जाता है। और आतंकवादी आए दिन हमारे यहां क्या करते हैं? सेना पर गोली चलाते हैं। हमारे सेना के जवान वो वीरगति को प्राप्त होते हैं उसी पैसे से। तो आपको चाहिए यह था कि Nawab Malik को तत्काल इस्तीफा लेते और आपका बयान आना चाहिए था कि हम शिवसैनिक हैं, हम Shiv sena वाले हैं, हम राष्ट्रवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं, जो भी दोषी हैं Nawab Malik अगर दोषी हैं इनके खिलाफ सख्त एक्शन लेना चाहिए। जनता आपके साथ खड़ी होती, लेकिन ऐसा बयान नहीं दिया और बयान दे रहे हो बचाव वाला। यूं गठबंधन धर्म है, लेकिन गठबंधन धर्म यह भी कहता है Modi जी से सीखो। आप Modi जी पर सवाल उठा रहे हो, लेकिन Modi जी से सीखिए कि उनका गृह राज्य मंत्री पुलिस विभाग ही देखता है, लेकिन उन्होंने कोई इंटरफेयर नहीं किया उस बेटे को बचाने के लिए जिसके ऊपर आरोप थे लखीमपुर खीरी के। अब आप समझ लीजिए। और इसलिए केंद्र सरकार की क्या आप क्या उसका मुकाबला करोगे? Modi जी से आपकी क्या कंपटीशन, समझ ही नहीं सकते आप। दुरुपयोग उपयोग क्या चीज होती है। आरोप लगा रहे हो, आरोप लगाना आपकी आदत में है, क्योंकि आप अपना बचाव करना चाहते हैं, जनता के साथ न्याय नहीं करना चाहते। जो घपले घोटाले अगर रोकना चाहते हो, अभी आपकी सरकार में टाइम है, जनता को एक मैसेज देना चाहते हो और अपने नेताओं को, तो सख्त एक्शन अपने नेताओं के विरुद्ध लें। लेकिन यदि आप ऐसा करते तो आपके बाकी विधायक जो हैं वो चिंता करते कि भाई Shiv sena पार्टी ईमानदार पार्टी है BJP की तरह, ये तो एक्शन ले रहे हैं, तो भाई क्या करो, भ्रष्टाचार मत करो, रुक जाते। लेकिन आप ऐसा कहने के बजाय जब उनके पक्ष में खड़े होते हो तो उनको लगता है कि जिसने सौ करोड़ का भ्रष्टाचार किया उसके पक्ष में हमारी पूरी पार्टी खड़ी है।
जिसने जो है आतंकवादियों की मदद की उसके पक्ष में सारी पार्टी खड़ी है। और इसलिए जो चाहे करो, जितना चाहे लूटो, जिसको चाहे मदद करो, पार्टी तो साथ खड़ी रहेगी, तुमसे इस्तीफा नहीं मांगेगी। और जो एजेंसियां जांच करेंगी उनको घेरेंगे, ताकि आप कॉलर ऊंचा उठा के कहें हम तो सब बढ़िया थे, हमने तो कोई घपला घोटाला किया नहीं, ये तो Modi जी ने खामोखा हम पे आरोप लगवाया है। पूछ लो Sanjay Raut जी से, Sanjay Raut जी वकील हैं ऐसे लोगों के, प्रवक्ता को काम है बोलना, लेकिन बोलने में आप क्या बोल रहे हो ये तो सोचो। आप Modi सरकार को तानाशाह बता रहे हो, तो कौन है डिसीजन लेने वाला? केंद्रीय एजेंसियां काम कर रही हैं या तो Modi जी के कहने से या Amit Shah जी के कहने से। इसका मतलब आप Modi जी को, Amit Shah को तानाशाह बोल रहे हो। आपको कोई कुछ कहे तब आप contempt of court, police case, FIR कर देते हो, कहने देते नहीं हो। हुआ है ना, नारायण राणे के खिलाफ केस हुआ, devendra fadnavis के केस हुआ, kirit somaiya के खिलाफ केस हुआ। अब आप इस तरह की बातें बोलकर अपने नेताओं को बचाव कर रहे हो, जबकि यह समझ आनी चाहिए कि अगर आप जनता में अपनी छवि ठीक करना चाहते हैं तो कम से कम मौन तो रहो, उनके पक्ष में मत बोलो, विपक्ष में मत बोलो, मौन हो और एजेंसियों को अपना काम करने दो। तो Maharashtra की जनता कहेगी देखो भाई नेता बढ़िया है, पार्टी बढ़िया है। आप कश्मीर फाइल पे दुनिया से कमेंट ले रहे हैं, आप द कश्मीर फाइल पे बोले। आप कहते हो जिन्ना ने तो देश को एक बार बंटवाया, ये BJP वाले बयानबाजी करके रोज देश को बांटने का काम कर रहे हैं। तो भैया Sanjay Raut जी मुझे बता दीजिए कि अगर BJP के बयान से देश बढ़ता है, हिंदू मुस्लिम में खाई बनती है जैसा आप कह रहे हो, तो 1921 के अंदर जो केरल का मोपला कांड हुआ तब तो BJP थी ही नहीं, किसने की? 1947 में जो नरसंहार हुआ, 10 लाख हिंदू मारे गए, 6 लाख स्त्रियों के साथ बलात्कार हुए, कत्लेआम हुआ, उस समय तो BJP थी नहीं, किसने किया? और अगर हिंदू मुस्लिम एकता की बात करते हो तो कार सेवक उन्नीस सौ बानवे में जो थे राम मंदिर को बनाने के लिए गए थे, बाला साहब ठाकरे जी की भी इच्छा थी कि राम मंदिर का निर्माण हो, कार सेवा के लिए गए थे, जिन्होंने गोलियां चलाई उन पर, तब पूरे देश में जो दंगे हुए वो तो BJP ने नहीं कराए थे। तो आप क्या कहना चाहते हो? आप लोगों को भड़काकर, उनकी भावना भड़काकर ये कोशिश कर रहे हो नैरेटिव सेट करने की कि भारतीय जनता पार्टी इस तरह का बयानबाजी करके लोगों में खाई पैदा कर रही है। अरे भाई, Modi जी का तो एक नारा है जिस पर खाली नारा नहीं है, वो काम कर रही है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। क्या आपने देखा है कि जिस तरह से सरकारी योजनाएं केंद्र सरकार की हैं, ये इतिहास में पहली बार है कि हिंदू हो या मुसलमान सबको एक समान रूप से दी है। जिसको आरएसएस का कहकर, जिस Modi को हिंदूवादी कहकर, जिस आप तानाशाह कह रहे हो जिस Modi को, उसी Modi सरकार ने जितने मकान मुसलमानों को देश में दिए हैं, उनकी शिक्षा की व्यवस्था की है, आईपीएस आईएएस की कोचिंग के लिए उनको अलग से व्यवस्था की जा रही है, ऐसा इतिहास में कभी नहीं हुआ। लेकिन आप उनको तानाशाह कह रहे हो। ये विपक्ष की फितरत है, क्योंकि उनके पास कोई मुद्दे बचे नहीं है। सरकार की विपक्ष में कोई बात सुनना चाहता नहीं है तो झूठ बोलो। जैसे Congress झूठ बोलती आई BJP के विरुद्ध, अब आप झूठ बोलिए। तो ये जो है नहीं चलेगा। और आपको बता दें कि ये जिस तरह की बातें हैं, आप कुछ भी कर लीजिए, ED अपना काम कर रही है, सीबीआई अपना काम करेगी, जांच एजेंसी अपना काम करेगी, और साला हो या बहनोई, भाई हो या भतीजा, सब जेल में जाएंगे जो दोषी होंगे। वंदे मातरम।